नमस्कार अदाब सास्त्रियकाल स्वागत है आप सभी सुरतागनों का आपके अपने यूटूब न्यूज चैनल क्लीन न्यूज यूपी में आप जान सकेंगे इस चैनल के माध्यम से उत्तर परदेश राजी के तमाम छोटे वंग बड़े खबरों को तो न्यूज के अंतक बने रहें और कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताएं कि आप यूपी के कीस जीले से हैं तो चलिए खबर को शुरू करते हैं जानते हैं आग की मुखे समाचार चलिए डालते हैं यूपी पंचाय चुनाओं पर एक नजार अठारम मार्च को जारी होगी पंचाय चुनाओं के अधिसुचना चार उपदों के लिए एक साथ बोटिंग जी हां उत्तर परदेश में पंचाय चुनाओं कराने के लिए राजी निर्वाचन आयोग ने भले यह हाई कोट से 60 दिन की मौलत मांगी थी लेकिन वर्स 2000 में आयोग मात्र 37 दिनों में चुनाओं के परक्रिया पूरी करने का रिकॉर्ड बना चुका है जल्द चुनाओं कराने को लेकर हाई कोट के रुक को देखते हुए आयोग अब 42 से 45 दिनों में ही चुनाओं कराने की त्यारी में जूट गया है तीस अप्रेल 2020 तक प्रक्रिया पूरी करने के लिए आयोग 18 मार्च को पंचा चुनाओं की अधिसुचना जारी कर सकता है बसर ते राजिस सरकार पदों के आरक्षन की अधिसुचना समय से जारी कर दे यूपी में 11 महने बाद 10 परवरी से खुलेंगे छोटे बच्चों के स्कूल सीअम योगी ने दिया निर्देश जिहां यूपी में 9 से 12 में तक के स्कूल खुलने के बाद अब छोटे बच्चों के स्कूल भी खुलेंगे कोरोना के कारण बन चल रहे यह स्कूल करीब 11 महिने बाद खोले जाएंगे सियम योगी ने कुछ दिन पहले स्कूलों को खोलने के लिए अधिकारियों को व्यवस्था करने का निर्देश दिया था अधिकारियों का प्रस्ताव मिलने के बाद इस पर सुक्रवार की दोफर आदेश जारी हो गया सियम योगी ने निदेश दिया कि किनर सरकार द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार ही स्कूल खोले जाएंगे आदिस में कहा गया है कि दस परवदी से छटी से आठवी तक के स्कूल खोल जाएंगे एक मार्च से पहली से पाँच्वी तक के सभी स्कूल खोल जाएंगे फार्मर प्रोटेस्ट को लेकर उत्तर प्रदेश उत्राखंड में नहीं होगा चका जाम किसान ने तराकेश टिकेट ने किया एलान जिहां सनिवार को होने वाले चका जाम की तयारियों के बीच किसान ने तराकेश टिकेट और बलबिर सिंग राजेवाल ने एलान किया है कि उत्तरप्रदेश उत्राखंड में चका जाम नहीं होगा इस दिन के वल किसान ग्यापन देंगे इससे पहले भारती किसान यूनियन के राष्टी प्रवक्तर आकेश्टिकेट ने किसानों से अपिल करते वे कहा है कि जो लोग यहां नहीं आ पाए हैं वो अपनी अपनी जगों पर सांतिपूर्ण तरीके से सनिवार को चका जाम करें उन्होंने कहा है कि जाम दिली में नहीं होगा वह ही चका जाम के खबरों के बीच दिली पुलिस के पियारों चिन्मेब शूआल ने बताया है कि परदर्सन कारी किसानों ने चका जाम का प्रस्ताव रखा है ऐसे में इस दोरान 26 जन्वरी जैसे हालात न हो जाएं इसलिए दिल्ली पुरिष्टे पुक्ता इंतिजाम किये हैं ताकि दिल्ली की सिमाओं से कोई भी और समाजिक तत्तो राइधानी के भीतर ना गुश सके पुरो मुक्मंत्री अखलेस यादव की याद सताने लगी है सिवपाल ने कहा अगर अखलेस साथ होते तो उत्तरपते सहीद दो और राज्यों में उनकी सरकार होती जिहां हलांकी इस दोरान उन्होंने सपा के साथ गड़ मंधन पर साप इंकार कर दिया सिवपाल ने कहा कि अगामी यूपी विदान सवाच चुनाओं के लिए छोटे-छोटे दलों का बिले होगा समाजवादी पार्टी प्रमुक अकलेस यादव ने कहा भाजपा का स्वतंतरता अंदोलन से नहीं है कोई सम्मन सिर्फ दिखावटी चर्चा जिहां समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अकलेस यादव ने कहा कि भारती जनता पार्टी का स्वतंतरता अंदोलन से कोई सम्मन नहीं रहा है विजे पीकेवल दिखावटी चर्चा करती है स्वतंतरता अंदोलन की चर्चा करना ही परियाप्त नहीं बलकि स्वतनतर्ता सेनानियों के मुल्यों को अपना कर उन पर चलने का संकल पी लेना चाहिए अकलेस यादवने कहा कि परतिबद्ध ताएं वा उसकी प्राथिमिक ताएं ताइक करने के साथ उन पर पूरी निश्ठा रखते हुए मन, क्रम, बचन से समर्पन करना होता है जहां समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष वा उत्रप्रदेश के पुर्व मुखमंतरी अकलेस यादवने बड़े ही साहराना अंदाज में केंद्र की नरेंद्र मोधि स्थरकार पर तंज कसा है अकलेस यादवने गाज़िपूर बॉर्डर पर लगी कीलो को हटाने की एक न्यूज का स्क्रीन सोट सेर करते हुए लिखा कीलो की तरह जो कानून है कल ये भी हटाए जाएंगे दरसल क्रिसी कानूनों के विरोध में किसान पिछले 22 दिनों से दिली बॉर्डर पर डटे हुए हैं और बीयोध पर दरसं कर रहेadora हैं वहीं राइधानी दिल्ली में हुई हिंसा की घटनाओं के बाद दिल्ली पुलीस ने परदरसंकारी किसानों को रोकने के लिए गाजीपुर बोर्डर पर तमाम बैरी केंडिंग सिमेंट की दिवारें लोहे की तार सड़क पर कील आदी लगाई गई थी ताकि किसानों का बोर नसी के बीच बनेगा गंगा एक्सप्रेस वे जी हां मकान दुकान या फिर खुमचे वाले यूपी में अब सभी को देना होगा कुड़ा उठवाने के पैसा जी हां यूपी की योगी सरकार उत्तर परदेश ठोस अपसिष्ट नियमावली 2021 बनाने जा रही है ऐसे में अब परदेश के हर सहरी निकाय में कुड़ा उठवाने का चार्ज लिया जाएगा जी हां अब तक कुछ निन्दा सहरों में ही कुड़ा उठवाने का चार्ज लिया जाता था अब इसे परदेश के हर सहरी निकाय में लागू करवाने की तयारी है नगर विकास विभाग ने जो यादाव के ड्रीम प्रोजेक्ट के मुरीधिवे सीयम योगी के मंत्री बुरे सांदार इसे परदेश का गोराव बढ़ेगा जिहां। मौके पर राज के वन मंत्री द्वारा सिंग चोहान के अलावा पुर्व केंद्री राज मंत्री और इटावा के सांसद फ्रोफेसर राम संकर केठेरिया भी अकिलिस यादों की इस परिकल्पना की भी जम कर तारीब कर चुके हैं। इलावाद हाई कोट ने सरकार को निर्देश लोगों को उत्पिडन रोकने का तंत्र बिक्सित करने का आदेश दिया है। जिहां उत्तर परदेश में सांती भंग की असंका पर पाबंद करने और हिरासत में लेने में पुलीस की मनमानी परिलावाद हाई कोट ने नराजगी जाहिर की है। हाई कोट ने परदेश सरकार को ऐसा तंत्र बिक्सित करने का निर्देश दिया है जिसे निर्देश लोगों को उत्पिडन रोका जा सके। कोट ने SDM वरानसी से भी जबाब मांगा है। लोक भौन के सामने एक ही परिवार के साथ लोगों ने की आत्मदा की कोशिस। जियां उत्तर पदेश की राइधानी लखनाओं में संसनी खेज घटना सामने आई है। राइधानी के हज़र्द गंठाना चेत्रेस्थित लोक भौन गेट के सामने एक बर फिर आत्मदा की कोशिस की गई है। सुक्रवार को एक ही परिवार के साथ लोगों ने खुद पर पेट्रोल डारकल आत्मदा करने की कोशिस की है। इस दोरान मुके पर मौजुद पुरिस कर्मियों ने परिवार को आत्मध्या करने से रोक लिया। तंकारी के मुताबित परिवार के मुख्या राजा राम, पत्नी राम स्री, बेटा उमेज, पत्नी उसादेवी, बहन पुस्पा, बेटे वीरु यादा और अंकूल ने आत्मदा का परियास किया। परिवार हर दोई जीले के धना पुरुवा करने वाला है, बताया गया है कि मकान पर दबंगों के कबजे किये जाने से परिशान होकर परिवार ने या कदम उठाया है। परियास अंसुदान के ततकाल जमा की सुधा भी पादान करती है। इस तरह आप घर बैठे ऑनलाइन में प्रेंशन का सारा काम मिटा सकते हैं। बैठे खत नहीं होती है। वैसे आजकल जो स्मार्टफोन आ रहे हैं उसमें बैठे फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ आती है। मतलब कम समय में फोन चार्ज हो जाता है। अब चिनी स्मार्टफोन कंपनी जियोमी चार्जिंग के एक खास टेकनोलोजी पर काम करें। स्मार्टफोन चार्ज हो जाएगा। मदू में रोगया में भारत दूसर स्थान कोविड-90 महामायों ने हमें एहसास कराए कि स्वास्त बढ़कर कुछ भी नहीं है। पैस्थोत्या कैसे भी हो, फिट और स्वस्त बने रहना अब हर किसी की पाथ मिक्ता बन चुकी है लेकिन दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा कोविण परभावित देश होने के बावचुत भायत में लोग स्वास्त को लेकर अब भी लापावाय बने हुए है। फिट्निस डिसकरवी प्लाटफरम दोरा किये गए एक हालिया सर्वे में तीरपन फिजदी पती भागयों ने सुविकार किया कि फिट रहने के लिए जिस अनुसार और संपन की ज़रत होती है वह उसमें नहीं है। इतना ही नहीं सब्का में तीन से ज़्यादा बार वे जीम्या हाय इंटे सिटी अक्टिविटी से जी चुराते जीम्या यूग नहीं करते हैं। मर्चित नेवी का चीफ कुग गया घर में मचा कोरां पीम से गुहार मेरे बेटे को वापस ला दू। मर्चित नेवी का चीफ कुग अचानक लापता हो गया। मर्चित नेवी के ऑफिस वाले भी कुछ नहीं बता रहे हैं। आपको हर जाना मिल सकता ऐसे एक मामले में ओभुक्ता अदालत में रेलवे की सेवा में कमी को गंभीर मानते हैं। ओभुक्ता को हर जाना देने का आदेश दिया। जिलाओ भुक्ता विवाद पत्ती तोस आयोग दित्ते ने ट्रेन के वातानियो कुलित कोच में आविस्टक सुधा उपलाब नहीं करानी पर वेलवे पर हर जाना लगाया है। अगर आप PM किसान समान निदी के लाब आते हैं तो आपके लिए बिना एक भी रुपए अपनी जेप से दिये सकार से हर माना तीने जार रुपए पाने के हगदार है। किसान मान्धन योजना का भी लाब दे रही है। मान्धन योजना के लिए कोई दास्ता बेज नहीं देना होगा। किसान सिर्फ जिला अधिकारी को ग्यापन सोपे है। पर उपर जारी रहेगा बर्फवारी का सिर्फ लादेश के इन राज़ों में चार दिन तक परेगे कराके की ठंड। राज़ा ने दिली समय समुझ उत्तर भायत के मौसमें बड़ा उतार चलाओ देखने को मिल जाया। राज़ा ने दिली और आसपास के इलाकों में गुरुवार को दिन बर जाल गरज के साथ तेज बारिस परी, वहीं सुकवार का दिन सुरज की तपिस के साथ निकला, हाला कि इस भी ठंडी हवाओं का असर बरकरार रहा। इसके साथ भाती मौसम विभाग के वेस्टरन डिस्टर्बिन के वज़े से चक्रवती हवाय चलने की उमीद जताई है। इस पर ट्रम्प ने साथ कर दिया कि वे महावियों की सुनवाई में गवाई नहीं देंगे। इस पर राजनीती रंग चड़ गया। तमाम भी पच्छी दल संसद में किसानों का मुद्दा उठारें और सरकार को घेरनी की कोशिस में। इस करीमें सीव सेना ने केंज सरकार पर किसानों को मुद्दे पर गंभी अरोप लगा है। RBI NPC के एलान के बाद सेर बजार में उतार चरहा और सेंसेक 51,000 के नीचे बंद। RBI NPC के बाद आज सेर बजार में जबज़स उतार चरहाओ का माहल देखनी को मुला। अंत में बजार मामली तेजी के साथ लगातार पांते दिन हरे निसान पर बंद हो गिया। OL, RT, TAC और Auto Sector में ज़्यादा मुनाभा वसुले देखनी को मिली जिसकी वज़े से सेर बजार का परणूँ सुच कांट सेंसेक 51,000 अंकों को पार करने के बाद नीचे आ गया और 25,000 अंकों पर बंद हुआ। 25,000 अंकों पर ज़्यादा देर तक नहीं टिक सकी और रिकोर्ड हाय से नीचे उतर कर बंद हुई। आपको बता दे कि सेर बजार बीते 5 दिन में 10 फिज़दी से ज़्यादा की तेजी के साथ बंद हो चुका है। कि में आप लगपती बन सकते इस वक्त योजना के ताथ 5.8 फिज़दी का ब्याज दिया जा रहा है। या ब्याज वासिक होता है। लेकिन इसमें हर्तिमाय पर कंपाउंड इंट्रेस्ट भी लगता। ऐसे में आपको ज्यादा फायदा मिलेगा। महाराश कॉंगर्ष अध्यक्स बने नाना पटोले एक दिन पहले दिया था स्पीकर पत्चे इस्थिफ़ा ख़वरे नए दिली से। पार्टी नेत्तित से मिला था पटोले दिलिया पार्टी के पुर्व पर्मुक राहूल गांजी से मुलाकात की थी तभी इसे उनका नाम राज कॉंग्रेस अध्यक्स के लिए बाद चर्चन में घात लगा कर किया आतंकी हमला सुलाव सनिकों कुमा दो को बनाया बंधक अफगानिस्तान ने पिसले कई मैनों सो तालिबान लगातर हमला कर रहा तालिबान के आतंकियों ने गुर्वार को कुंदूस प्रांक के खान अबाद में सेना के एक चेक पोस्ट फोकिस को ही उरा दिया इस घाती हमले में सुला सनिकों की मोथ हो गए जानकाई के मताविर ये हमला खान अबाद जिले के टाप एकतर इलाके में हुआ जिसमें सुला सनिक मारे गया और इसके अलवा दो सनिकों को तालिबानी अपने साथ ले गया इस भैवा हमले के बाद सरकार ने इस जगह एक आर्मी के एक यूनिट तेनात करने का आदेश दिया यूनिट इस हमले के लिए जिम्मेदार अतंकियों की तलास करेगी चात्रों पुराज सरकार का ताफा इंटर पास करने पे 25 और ग्रेजिशन पर मिलेगा 50,000 रुप्य खबर नई दिली से चात्रों को पढ़ने के लिए प्रवित करने एवं उसकी होसला फजाई के लिए बिहाज सरकार मुख मंत्री करने उत्थान योजना चलाती है इसमें चात्रों को स्कॉलर्शिप दे जाती है इस बार ग्रेज सरकार ने चात्र वित्ति की रकवन बढ़ा दिया है अब इंटे पास करने वाले लर्कियों को 25,000 और ग्रेजिप्सन करने वाले चात्रों को 25,000 रुपे दे जाएंगे इस विवस्ता वित्ति गल 2021-2022 से लागू होगी